Hello and welcome friends, कैसे आप लोग, उमीद है आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ, मैं हूँ आपका दोस्त और होस समीर दोस्तों, basically company profile जो है वो बनाना क्यों पड़ता है लोगों को company profile बनाना इसलिए पड़ता है क्योंकि अगर आपके पास में एक अच्छा company profile है, तो आप लोगों को ये बता सकते कि आपकी company क्या काम करती है, आप कौन हो, आपकी policy क्या है दोस्तों, mostly लोग company profile इसलिए बनवाना चाते है, ताके वो अपने customers को जो उनके बारे में जानना चाते हैं, जो उनकी company में interested है उनको एक document भेज सके के हमारी company करती क्या है, हम है कौन, हमने क्या काम किये हैं, और हम कैसे काम कर सकते हैं और हमको अगर काम आप दोगे, तो आपका क्या फाइदा होगा, आपको क्या facilities मिलेगी और आपका किस तरीके से हम profit ही बना के देंगे तो दोस्तों, अगर आप भी अपनी company का एक profile बनवाना चाहते हो, तो screen पे हमारा number दिया हुआ है, आप हमें contact कर सकते हो, हम आपको बना के देंगे एक अच्छा सा company profile दोस्तों, एक अच्छा company profile जो है, वो ना सिफ आपकी company की reputation आगे बढ़ाएगा, लेकिन आपको अच्छे customers भी लाके देगा और जो भी लोग आपकी company का profile देखेंगे, वो आप से inquiry जरूर करेंगे, और अगर आपको वो काम देते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, अगर उन्होंने आपको काम नहीं भी दिया, by chance, क्योंकि हो सकता है कि आपका और उनका जो pricing है, costing है, वो mail नहीं खाता हो कोई कारण व बात भी आपका एक अच्छा company profile उनके दिमाग में, उनकी memory में आपकी company के लिए एक छाप छोड़ जाएगा, जी हाँ वो आपको याद जरूर रखेंगे, future में कोई काम देने के लिए, तो दोस्तो एक अच्छा company profile बनाना एक बहुत अच्छा investment है, company profile आपको हमेशा नहीं ब बनवाना है, तो क्यों न प्रोफेशनल लोगों से company profile बनवाया जाए, हम professionals हैं, हम आपको एक अच्छा company profile बनाके देंगे,